भर में कहीं ज्यादा तो कहीं कम बारिश से किसान परेशान हैं। बारिश न होने से उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में सूखे जैसे हालात बन गए हैं। जिन किसानों ने किसी तरह धान की रोपाई और फसलों की बुआई की, वो भी अब चौपट होने लगी है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार जिले में 20 फीसदी रकबे में तो खेती ही नहीं हुई। वर्तमान में बारिश नहीं होने से सूखे का असर खरीफ की खेती पर पड़ने लगा है। अधिकांश इलाकों में धान की रोपाई भी किसानों ने काफी कम की। करीब दो माह पूर्व जोरदार बारिश के बाद अब तक बारिश नहीं हुई है। बीच में एक दो बार बारिश हुई तो वो भी केवल रिमझिम रही। हालाँकि इसी बीच किसानों ने खरीफ के फसलों की बुआई इस उम्मीद के साथ की कि बारिश होने के बाद फसलें ठीक होंगी, लेकिन बारिश नहीं होने के कारण सूखे जैसे हालात बन गए हैं। जिन खेतों में बुआई हुई थी, तेज धूप और गर्मी के कारण सूखने लगे हैं। खासकर ज्वार, बाजरा, मक्का, अरहर आदि की फसलें काफी प्रभावित होती दिखाई दे रही हैं। उधर बारिश नहीं होने के कारण अधिकांश किसानों ने जहां धान की रोपाई काफी कम की, वहीं अब रोपे गए धान को बचाने के लिए जूझ रहे हैं। जिला कृषि अधिकारी की माने तो बारिश काफी कम होने के कारण जिले में खरीफ की 20 फीसदी रकबे में खेती नहीं हो पाई है। इसके अलावा जो फसलें खेतों में है वो भी बारिश के अभाव में अप्रभावित होती दिखाई दे रही हैं। Bureau report, market times TV.